जय हिंद। अभी हम समझेंगे Article 356 के बारे में, मतलब राष्ट्रपति शासन के बारे में। इससे पहला वाला video जो है राष्ट्रीय आपात के बारे में, वो आप लोग video के डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हैं या प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, मतलब नेशनल इमरजेंसी के बारे में। अभी देखते हैं राष्ट्रपति शासन, और साथ में यह भी देखेंगे मतलब सबसे अधिक बार जो है राष्ट्रपति शासन हमारे देश में कितने बार लग चुका है, और सबसे पहले कौन से राज्य में लग चुका है, और सबसे प-, सबसे अधिक बार कौन से राज्य में लगा है, वो सारे के बारे में हम detail में समझेंगे। और यहाँ पर समझेंगे राष्ट्रपति शासन का प्रभाव क्या होगा, इसे किस तरह खत्म किया जाएगा। मान लीजिए अगर लोकसभा विफल है तो फिर भी इसे कैसे बढ़ाया जाएगा। राष्ट्रपति शासन जो राष्ट्रपति लगाता है तो उससे कितने दिनों तक जो है राष्ट्रपति द्वारा शासन लगाया गया तब जो है लागू रहता है, मतलब राष्ट्रपति शासन लगाता है तो वो कितने दिनों तक लागू रहता है। तो ये सारे के बारे में हम अभी detail में समझते हैं। तो इसका चर्चा जो है Article 356 में है। राष्ट्रपति शासन का चर्चा जो है Article 356 में है, लेकिन मूल संविधान में जो है आ, मतलब राष्ट्रपति शासन का बात नहीं किया गया है, राष्ट्रपति के प्रभाव का बात किया गया है। राष्ट्रपति शासन पूर्णतः जो है हमारे मूल संविधान के आर्टिकल में नहीं लिखा गया है। तो यहाँ पर समझ लीजिए कि Article 356 में जो है ये राष्ट्रपति के प्रभाव के बारे में, मतलब राष्ट्रपति शासन के बारे में बताया गया है। तो अब समझते हैं राष्ट्रपति शासन लगेगा कब कब। तो जब देश में युद्ध की स्थिति आ जाए, या कहीं से बाह्य आक्रमण आ जाए, या देश में सशस्त्र विद्रोह हो जाए, या देश में अशांति फैल जाए, तब जो है हम राष्ट्रपति शासन लगा सकते हैं। लेकिन यहाँ पे एक और बात गौर करने वाला है कि नेशनल इमरजेंसी मतलब राष्ट्रीय आपात जो इसे पहले video में पढ़े थे, वो जो है किसी एक छोटे से क्षेत्र में भी लगा सकते हैं, या किसी प्रांत में लगा सकते हैं, मतलब किसी राज्य में लगा सकते हैं, या पूरे देश में लगा सकते हैं। लेकिन जब यह जो लागू होगा राष्ट्रपति शासन, वो मतलब बंगाल के किसी डिस्ट्रिक्ट में दंगा हो गया है मान लीजिए, तो वो पूरे बंगाल में लगेगा, मतलब किसी बंगाल के किसी प्रांत में नहीं लगेगा, छोटा सा प्रांत में, वो पूरे बंगाल के प्रांत में लगेगा, या पूरे राज पूरे भारत में लगेगा, मतलब राष्ट्रपति शासन। इतना समझ लिए। मतलब जैसे कानपुर है तो कानपुर में कोई दंगा हो गया तो पूरा कानपुर में नहीं लगेगा, मतलब पूरे उतना छोटे से कानपुर में नहीं लगेगा, यह पूरे यूपी में लग जाएगा, मतलब यूपी के पूरा प्रांत में लगेगा राष्ट्रपति शासन। लेकिन यह कब लगता है, मतलब किस स्थिति में इसे लग, लगाया जा सकता है, तो इसे दो कारण है, इसे हम आगे देखते हैं अभी। तो इतना समझ लिए कि नेशनल इमरजेंसी जो था, राष्ट्रीय आपात जो था, वो किसी छोटे क्षेत्र में लगा सकते हैं हम, लेकिन राष्ट्रपति शासन को जो है मतलब किसी प्रांत या पूरे देश में लगाएंगे, इतना समझ लीजिए। लेकिन अब आगा है एक और बात है कि Article 356 के तहत जो है अगर राष्ट्रपति शासन को लोकसभा से राज्यसभा से 60 दिनों के अंदर जो है अनुमोदन कर दिया जाता है तो ये 6 माह के लिए जो है यह विस्तारित हो जाता है, 6 माह के लिए जो यह विस्तारित हो जाता है। तो अब यहाँ पर एक और क्वेश्चन बन जाता है कि अगर यहाँ आप लोगों को पूछ देगा यह क्वेश्चन कि राष्ट्रपति, राष्ट्रपति जो है राष्ट्रपति शासन लगाता है तो वह कितने दिनों तक जो है लागू रहता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन बन जाता है कि राष्ट्रपति जो राष्ट्रपति शासन लगाता है तो वो 60 दिनों तक लागू रहता है, क्योंकि यहाँ पर कहा गया है कि 60 दिनों के अंदर अनुमोदन करना पड़ेगा। लेकिन पिछले वाला video में था कि राष्ट्रपति अगर राष्ट्रीय आपात लगाता है तो वह कितने दिनों तक लागू रहेगा, तो वो 30 दिनों तक था और यहाँ पर 60 दिनों तक है। एक क्वेश्चन बन जाता है यहाँ से।
तो यहाँ पर क्या कह रहा है कि जब लोकसभा से और राज्यसभा से अलग अलग जो है अनुमोदन कर दिया जाएगा तो ये छः महीना के लिए जो है विस्तारित हो जाएगा। लेकिन कितने बार? केवल दो बार। छः महीना के लिए बढ़ सकता है, फिर जो है छः महीना के लिए बढ़ सकता है। इस नियम से मतलब लोकसभा राज्यसभा अनुमोदन करेगा तो केवल दो दो बार जो है इसे बढ़ाया जाएगा, केवल एक साल तक। अब समझते हैं यहाँ पर जो है आगे क्यों नहीं बढ़ाया जाएगा, इसे नीचे हम देखते हैं अभी। लेकिन यहाँ पर कहा गया है कि अगर एक साल से आगे बढ़ाना होगा तब, छः छः महीना के लिए तो इसे बढ़ा दिए दो बार, लेकिन अगर हमें एक साल से आगा बढ़ाना होगा तब क्या करेंगे? तब जो यहाँ पर रूल बताया गया है कि जब देश में राष्ट्रीय आपात लगा होगा तब, दो नियम बताया है कि जब देश में राष्ट्रीय आपात लगा होगा तब, मतलब Article 352 अगर लग चुका होगा पहले से तब हम बढ़ा सकते हैं, या तो चुनाव आयुक्त जो है इसे लिखित अनुमोदन कर दे, मतलब लिखित परामर्श दे कि राज्य में जो है Rashtrapati shasan लगाना जरूरी हो गया है, क्योंकि वहाँ पर चुनाव होने वाला है और वहाँ पर इस, इतना स्थिति नहीं है कि चुनाव जो है शांति ढंग से कराया जा सके, तब जो है अगर चुनाव आयुक्त लिख के परामर्श, लिखित परामर्श पर जो अगर भेज देगा तब जो है वहाँ पर एक साल से आगे जो है हम Rashtrapati shasan को जो है बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पर दो नियम था, अगर Rashtrapati shasan को जो है एक साल से आगे बढ़ाना होगा तब <clears throat> राज्य में जो है इमरजेंसी लागू होना चाहिए, मतलब राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपात लागू होना चाहिए, और दूसरा जो है चुनाव आयुक्त का लिखित सिफारिश होना चाहिए, दोनों में से कोई एक होना चाहिए, तब जो है हम Rashtrapati shasan को जो है एक साल से आगा बढ़ा सकते हैं। इतना समझ लीजिए। अब एक साल से आगा बढ़ा सकते हैं, लेकिन इसे अधिकतम जो है केवल तीन साल तक रख सकते हैं, हम तीन साल से आगे इसे नहीं बढ़ा सकते हैं। लेकिन इसका दो राज अब बाद है, उसे हम आगे देखेंगे। तो तीन साल से आगे क्यों नहीं बढ़ा सकते हैं, यहाँ पर देखते हैं हम। देखिए सबसे पहले जो है इसे इस ट्रिक के जरिए हम इसे काफ़ी detail में समझ लेते हैं। तो क्या है यहाँ पर जो है दो माह के अंदर जब राष्ट्रपति Rashtrapati shasan लगाता है तो इसे दो महीना के अंदर यानी कि साठ दिनों के अंदर अगर लोकसभा से राज्यसभा से अलग अलग अनुमोदन कर दिया जाता है तो ये छः महीना के लिए जो है विस्तारित हो जाता है, छः माह के लिए विस्तारित हो जाता है। इसे इसी प्रक्रिया द्वारा जो है दो बार बढ़ाया जा सकता है, मतलब छः छः माह करके, तो केवल एक साल के लिए। अगर एक साल से आगा हमें इसे बढ़ाना हो तो राज्य में जो है Article 352 लागू होना चाहिए या चुनाव आयुक्त का जो है लिखित सिफारिश होना चाहिए। इतना हो गया। तो इसी तरह जो है इसे चार बार बढ़ाया जा सकता है, मतलब इसे चार बार और बढ़ा देंगे हम, चार बार इत, इतना हो गया चार बार, और दो बार पहले था तो छः बार हो गया, तो मतलब तीन साल पूर गया, तो तीन साल से आगे हम इसे बढ़ा नहीं सकते हैं। लेकिन यहाँ पे एक और क्वेश्चन बन जाता है कि अगर मान लीजिए लोकसभा और राज्यसभा से इसे अलग अलग अनुमोदन मिलता है तब जो है इसे जो है छः छः माह करके जो है बढ़ाया जा सकता है। मान लीजिए अगर लोकसभा विफल है, लोकसभा अगर अपने भंग है अभी, मतलब कुछ समय के लिए लोकसभा भंग हो गया है, तो अब इसे कैसे बढ़ाया जा सकता है। तो यह कह कह रहा है, मतलब क्या कह रहा है कि अगर लोकसभा विफल है तब तब भी बढ़ाया जा सकता है राष्ट्रपति शासन को, लेकिन यहाँ पर जो है राज्यसभा का अनुमोदन लेना होगा, राज्यसभा जो है उसे अनुमोदन कर देगा, लेकिन जब राज राज लोकसभा पारित होगा, जब लोकसभा की बैठक होगी तो उसके पहली बैठक के 30 दिन के अंदर जो है इस अनुमोदन को जो है सिफारिश देना होगा। आप लोग नहीं समझे, हम समझ गए। देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है कि अगर राष्ट्रपति शासन को बढ़ाना होगा एक साल से अधिक, या मतलब राष्ट्रपति शासन को अनुमोदन करना होगा, सबसे पहले लोकसभा में पारित होगा, मतलब लोकसभा या राज्यसभा दोनों में पारित हो सकता है, तो दोनों में जो है अलग अलग सिफारिश साधारण बहुमत से इसे करना पड़ेगा, तब जो है इसे आगे बढ़ाया जा सकता है। लेकिन मान लीजिए उसी समय जो है लोकसभा भंग है, राज्यसभा तो भंग होता नहीं है, तो वो राज्यसभा अपने समय स्थिति में है, लोकसभा भंग है, तब इसे कैसे हम बढ़ाएंगे। तो राज्यसभा से जो आप अनुमोदन करा लीजिए, अगर देश में कुछ स्थिति है तो तब तक बढ़ा लीजिए, लेकिन जब लोकसभा बैठक होगा तो जिस दिन सबसे पहले दिन बैठक होगा उससे 30 दिनों के अंदर, मतलब एक दिन से लेकर 30 दिनों के अंदर जो है आपको जो है उस आयुक्त को जो है मतलब जो है जो लागू किए हैं आप प्रस्ताव जो राष्ट्रपति शासन आगे बढ़ाने के लिए, राज्यसभा से तो हो गया था, अब लोकसभा से जो है एक से लेकर 30 दिनों के अंदर जो है आप पारित करवा लीजिए, नहीं तो वो जो है राष्ट्रपति शासन जो है वह प्रस्ताव जो भंग हो जाएगा और राष्ट्रपति शासन जो है टूट जाएगा। तो यहाँ पर जो है 30 दिनों के अंदर जो है पहली बैठक से 30 दिनों के अंदर जो है आप पारित करवा लीजिए। इतना समझ लीजिए कि लोकसभा अपना भंग भी रहेगा तो राष्ट्रपति शासन जो है आगे बढ़ सकता है। अब देखते हैं आगे क्या कह रहा है कि घोषणा की वापसी कब होगा, मतलब राष्ट्रपति शासन की घोषणा की वापसी कब होगा। लेकिन इससे पहले एक और क्वेश्चन बन जाता है कि राष्ट्रपति शासन जो लगता है तो लोकसभा और राज्यसभा जो है इसे साधारण बहुमत से पारित करता है, लेकिन नेशनल इमरजेंसी में आप ध्यान कीजिए कि मतलब राष्ट्रीय आपात में लोकसभा और राज्यसभा विशेष बहुमत से पारित करना पड़ता है, वो भी लिखित सिफारिश पर। तो इतना समझ लीजिए कि मतलब दोनों में डिफरेंट जान लीजिए, इसका सेपरेट वीडियो बन जाएगा एक बार। मतलब नेशनल इमरजेंसी में जो है इसे विशेष बहुमत चाहिए लोकसभा से राज्यसभा से, लेकिन यहाँ पर जो है इसे साधारण बहुमत चाहिए, इतना समझ लीजिए। अब इसकी वापसी कैसे होगा, राष्ट्रपति शासन की वापसी कब होगा, मतलब कैसे होगा, तो इसे जो है राष्ट्रपति कभी भी वापस ले सकता है, राष्ट्रपति कभी भी इसके इसे वापस ले सकता है। और दूसरा है कि संसद अगर भंग रहेगा तब, संसद अगर इसे भंग, संसद द्वारा अनुमोदन ना किया जाए, मतलब संसद भंग रहेगा तब जो है राज्यसभा अनुमोदन नहीं करेगा तब कैसे होगा। अगर राज्यसभा अनुमोदन कर देगा तो वो तो लागू हो जाएगा, संसद मतलब लोकसभा भंग भी रहेगा तब। लेकिन अगर राज्यसभा लोकसभा में दोनों में दोनों अपने स्थिर समय में बैठा हुआ है, अगर लोकसभा राज्यसभा में से कोई एक नहीं करेगा अनुमोदन तब जो है राष्ट्रपति शासन जो है नहीं लगेगा, मतलब वापस हो जाएगा। राष्ट्रपति का जो राष्ट्रपति शासन के लिए जो भी प्रस्ताव बनेगा वो वापस हो जाएगा। क्या कह रहा है कि संसद का संसद द्वारा अनुमोदन न किए जाने पर, संसद का मतलब लोकसभा राज्यसभा अगर दोनों में से कोई एक अनुमोदन नहीं करेगा तो वह प्रस्ताव पारित पारित होने से रुक जाएगा, मतलब वापस हो जाएगा, तो मतलब राष्ट्रपति शासन जो है वापस हो जाएगा, मतलब वो नहीं लगेगा। अब क्या कह रहा है कि इसका प्रभाव क्या पड़ेगा, राष्ट्रपति शासन अगर लगेगा तो क्या प्रभाव पड़ेगा। सबसे पहले है कि राष्ट्रपति द्वारा जो है प्रांत में, राष्ट्रपति द्वारा जो है प्रांत में जो है राष्ट्रपति का शासन हो जाएगा। राष्ट्रपति द्वारा जो शासन लगाया जाएगा तो जिस राज्य में लगाया जाएगा वहां का जितना भी शासन होगा वो राष्ट्रपति के हाथों में आ जाएगा। जितना भी शासन होगा वो राष्ट्रपति के हाथों में आ जाएगा, मतलब संघात्मक शासन जो है वो एकात्मक बन जाएगा। मतलब देखिए राज्य में जो है डिस्ट्रिक्ट में रहता है, डीएम रहता है, अपने अपने सब कार्य में रहता है, थाना में रहता है, इंचार्ज रहता है उसका मेन, मतलब उसका शासन जो है एक संघात्मक तौर पर बटा हुआ रहता है राज्य का शासन। अगर उसमें जो है राष्ट्रपति शासन लग जाता है तो वो पूरे शासन को सीज कर दिया जाएगा, मतलब न तो उस राज्य में डीएम का जीत जीत चलेगा एक तरह से सोच लीजिए, न तो मुख्यमंत्री का कोई चलेगा, न तो राज्यपाल का कुछ चलेगा, मतलब क्या है पूरा शासन जो है वो राष्ट्रपति के पास आ जाएगा। तो यही कह रहा है कि राष्ट्रपति द्वारा अगर उस प्रांत में लगा दिया जाएगा तो उसका पूरा शासन जो है वो राष्ट्रपति के हाथ में आ जाएगा, मतलब संघात्मक व्यवस्था जो है एकात्मक बन जाएगा। अब दूसरा कह रहा है कि मुख्यमंत्री और राज्यपाल को भी वहां से जो है बर्खास्त कर सकता है, मतलब बर्खास्त कर देगा। अगर राष्ट्रपति शासन लग जाता है, राष्ट्रीय आपात में कर सकते हो आप, लेकिन यहाँ पर जो है राष्ट्रपति शासन लग जाता है तो वो बर्खास्त हो जाता है। देखिए इतना दोनों में डिफरेंट समझ लीजिए कि नेशनल इमरजेंसी आप बर्खास्त कर सकते हैं या कर दीजिए, मतलब कर भी सकता है नहीं भी कर सकता है। लेकिन अगर 356 लग गया तो राज्यपाल मुख्यमंत्री गया अपने काम से, उसका कोई जुत नहीं चलेगा अब राज्य में, वो बर्खास्त हो गया। तो यहाँ पे एक और क्वेश्चन बन जाता है कि अगर मुख्यमंत्री और राज्यपाल रहेगा तब क्या होगा, मतलब मुख्यमंत्री और राज्यपाल जो है रहेगा अपने पद पर। तो देखिए एक बात और यहाँ पर समझ लीजिए कि राष्ट्रपति शासन क्यों लगता है, तो देश देश में युद्ध की स्थिति आ जाए, बाह्य आक्रमण आ जाए, देश में अशांति आ जाए तो इसलिए लगता है। लेकिन अगर किसी प्रांत में लगाया जाता है तो मतलब प्रांत में जो है देश की स्थिति आ गया है, मतलब युद्ध की स्थिति आ गया है। तो इसका मतलब क्या है कि उस राज्य सरकार से जो है वो जो है दंगा जो है नहीं संभल रहा है, या राज्य सरकार जो है वो मनमानी कर रहा है जनता के साथ, या जनता जो है उस राज्य सरकार के साथ मनमानी कर रहा है। मतलब क्या है, न तो जनता के हाथ में उसको संभल रहा है, न तो जनता उसके ऊपर है, न ही सरकार उसके ऊपर है। मान लीजिए सरकार जो है राज्य की जनता के साथ मनमानी कर रहा है, या सरकार जनता जो है राज्य सरकार के साथ मनमानी कर रहा है, तो इसीलिए जो है इसे बर्खास्त कर दिया जाता है। तो एक भी और क्वेश्चन बन जाता बन जाता है कि राष्ट्रपति शासन लगेगा तो वहाँ पर एक निर्दोषी भी हो जाएगा कौन, तो मुख्यमंत्री भी वह दोषी हो सकता है, क्योंकि उसका शासन जो है नहीं ढंग ढंग से चल रहा है, इसलिए जो है इसे बर्खास्त कर सकता है। तो इसका दुरुपयोग बहुत ज़्यादा तौर पर होता है। जैसे कब होता है इसका दुरुपयोग ज़्यादातर पर कि मतलब केंद्र में अलग बहुमत के सरकार है, दूसरे पार्टी का बहुमत की सरकार है, राज्य में अलग बहुमत के सरकार है, तो इस स्थिति में जो है यहाँ पर डिबेट हो जाता है। जैसे अभी देख लीजिए बीजेपी की सरकार है, मतलब नरेंद्र मोदी जो है वो केंद्र में है, आ, ये टीएमसी जो है मतलब बंगाल में है, तो ये क्या है दोनों में विवाद चल रहा है। तो इस स्थिति में इसका दुरुपयोग भी हो जाता है, इसका दुरुपयोग बहुत ज़्यादा हो जाता है क्योंकि इस राज्य सरकार जो है मतलब चुनाव के टाइम पर जो है इसका आ, कर देगा, चुनाव के टाइम पर जो है राष्ट्रपति शासन राज्य में लगा देगा। तो ये सब क्या है उसका बहुत ज़्यादा दुरुपयोग होता है। इसे अभी जो बोर्ड पर है इसे ख़त्म हो चुका है, हम अभी आगे देखते हैं। अब देखते हैं कि मतलब राष्ट्रपति शासन का जो है काफ़ी विरोध हुआ है, मतलब काफ़ी इसका जो है दुरुपयोग हो रहा है। किस लिए हो रहा है कि मतलब केंद्र में जो है अलग सरकार रहता है और राज्य में अलग सरकार रहता है, इसीलिए इससे काफ़ी विरोध मतलब जो है दुरुपयोग हुआ है। तब समझते हैं इसके बारे में कुछ तत्व दिया गया है। तो ये जो है डॉक्टर अंबेडकर ने इसे Article 356 को जो है मृत लेटर की संज्ञा दी है। मतलब डॉक्टर अंबेडकर ने इसे मृत लेटर की संज्ञा दी है कि मतलब ये तो संविधान में है, लेकिन इसका जो है संवैधानिक तौर पर इसका कोई ज़्यादा दुरुपयोग मतलब उपयोग नहीं होगा, इसका ज़्यादातर दुरुपयोग ही होगा, इसलिए इसका ज़्यादातर दुरुपयोग यह हुआ है। अभी हम नीचे समझते हैं। सबसे पहले जो है राष्ट्रपति शासन जो लगाया गया था वो पंजाब में लगाया गया था। सबसे पहले जो है राष्ट्रपति शासन जो है पंजाब में लगाया गया। सबसे अधिक बार जो है राष्ट्रपति शासन जो है वो यूपी में लगाया गया, अभी तक जो है दस बार लगा चुका है। सबसे अधिक जो सबसे अधिक दिन दिन जो है वो दस साल पैंतीस सौ दस दिन तक लग चुका है, वो सबसे अधिक दिन तक। अब समझते हैं सबसे अधिक बार जो है राष्ट्रपति शासन जो है उनचास बार जो है इंदिरा गांधी लगा चुका है। केवल इंदिरा गांधी जो है प्रधानमंत्री जिसको काफ़ी दुरुपयोग किया था, उनचास बार जो है अकेले प्रधानमंत्री जो था थी वो उनचास बार जो है राष्ट्रपति शासन अकेले लगा चुका है। पूरा भारत में जो है अभी तक जो है 125 बार से अधिक बार जो है वो राष्ट्रपति शासन लग चुका है। अब समझते हैं एक बार में जो है राष्ट्रपति शासन जो है इंदिरा गांधी नौ राज्य में लगा दी थी। एक बार में जो राष्ट्रपति शासन इंदिरा गांधी नौ राज्य में जो है लगा दी थी। लेकिन इससे पहले जो है मोरारजी देसाई जो है नौ राज्य में लगा चुका चुका था। अब इसके बारे में हम फंडा समझते हैं। देखिए यहाँ पर जो है एक बार में नौ राज्य में लगाई थी, वो बीजेपी के राज था, बीजेपी का नौ राज था। तो उस समय केंद्र में कौन था? इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी हम लोग जानते हैं कि कांग्रेस की नेता थी, तो वो जो है बीजेपी के नौ राज्य में लगा दी थी। लेकिन इससे पहले जो है मोरारजी देसाई बीजेपी की थी, बीजेपी का था, वो जो है अकेले जो है उन्नीस सौ अठहत्तर में जो है नौ राज्य में लगा चुका था। तो इसीलिए जो है इसका काफ़ी दुरुपयोग हुआ था, इसीलिए जो है अंबेडकर ने, डॉक्टर अंबेडकर ने इसे मृत लेटर की संज्ञा दी है। तो आज के लिए इतना। Thank you for watching this video.